Hello everyone, Himachal exams में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है MS word का पार्ट फोर और इसमें मैं आपको करवाऊंगा MS word की शॉर्टकट कीज़। और दोस्तों, MS word की तीन वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उन वीडियोस को देख लीजिएगा, मैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। और दोस्तों, जे I T के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने लगभग 40 प्लस वीडियोस अपलोड की हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उनको देख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक MS word की शॉर्टकट कीज। तो पहली आपकी शॉर्टकट की है control plus A, it select all contents of the page. ये क्या करेगी, आपके सारे के सारे कंटेंट को सिलेक्ट कर देगी। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, इसने क्या किया, सारे के सारे कंटेंट को सिलेक्ट कर दिया। और दूसरी शॉर्टकट की है आपकी control plus B and it bold highlighted selection. और दोस्तों, ये क्या करेगी, जो भी आपका हाईलाइटेड सेक्शन होगा उसको ये बोल्ड कर देगी, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं। अगर मैं इसमें कंट्रोल प्लस बी प्रेस करूंगा तो ये क्या करेगी, ये बोल्ड कर देगी, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं। फिर अगली शॉर्टकट की है control plus C and it copy selected text. मतलब दोस्तों, ये जो सिलेक्टेड आपका टेक्स्ट होगा उसको ये कॉपी कर देगी। और दोस्तों, फोर्थ आपकी की है कंट्रोल प्लस एक्स और ये क्या करेगी, जो सिलेक्टेड टेक्स्ट, टेक्स्ट आपका होगा उसको ये कट करेगी। तो दोस्तों, कंट्रोल सी और कंट्रोल एक्स में मैं आपको डिफरेंस बताता हूँ। मान लीजिए ये वाला टेक्स्ट मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से इसको करता हूँ कॉपी, कंट्रोल प्लस सी, और अगर मैं पेस्ट करूँगा तो ये डेटा आपका यहाँ भी रखेगा और यहाँ भी रखेगा। तो ये था आपका कॉपी का काम। वहीं दूसरी साइड अगर मैं कंट्रोल प्लस एक्स अगर प्रेस करूंगा तो ये क्या करेगा, यहाँ से इसको कट कर देगा और जहां मैंने इसको मूव करवाना है वहां इसको पेस्ट कर दूंगा। मतलब वहां से इसने काटा और यहाँ इसने इसको मूव कर दिया। और दोस्तों, एक बात आप ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जा सकता है कि जब हम कंट्रोल प्लस सी या फिर कंट्रोल प्लस एक्स प्रेस करते हैं तब ये टेम्परेरी आपके डेटा को क्लिपबोर्ड में रखता है। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जा सकता है कि जब आप कंट्रोल सी या फिर कंट्रोल एक्स प्रेस करते हैं तो वो डेटा आपका क्लिपबोर्ड में टेम्परेरी स्टोर होता है। फिर अगली कंट्रोल की है आपकी control plus N and open new या फिर ब्लैंक डॉक्यूमेंट इसका मतलब होता है। मतलब अगर आपने नया डॉक्यूमेंट ओपन करना है या फिर ब्लैंक डॉक्यूमेंट आपने ओपन करना है तब कंट्रोल प्लस एन का यूज़ करेंगे। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, अगर मैं इसमें कंट्रोल प्लस एन प्रेस करूंगा तो ये नया डॉक्यूमेंट आपको खोल के दे देगा।
फिर अगली शॉर्टकट की आपकी आती है कंट्रोल प्लस ओ, और ये क्यों यूज होती है कि अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट आपने पहले से ही आपने उसमें काम किया है, अगर उसको आपने खोलना है तब हम कंट्रोल प्लस ओ प्रेस करते हैं। अब देखिए अगर मैं यहाँ कंट्रोल प्लस ओ प्रेस करूँगा तो जिन डॉक्यूमेंट्स में मैंने पहले काम किया है ये उन पे काम करने के लिए हमें अलाउ करता है। अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस पी, और ये होती है प्रिंट विंडो के लिए। अगर डॉक्यूमेंट को आपने प्रिंट करवाना है तब हम इस की का यूज़ करते हैं। और दोस्तों अगली कंट्रोल की है आपकी कंट्रोल प्लस एफ, और इसका क्या काम है, अगर कोई आपने टेक्स्ट ढूंढना है तब हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कंट्रोल प्लस एफ अगर हम यहाँ प्रेस करेंगे तब ये क्या करेगा, आपको फाइंड वाला ऑप्शन खोल के दे देगा। मान लीजिए मैंने विंडो वर्ड यहाँ सर्च करना है तो मैं क्या करूँगा, फाइंड नेक्स्ट करूँगा, फिर यहाँ ये हाईलाइट करके बता देगा कि ये वाला आप वर्ड ढूंढ रहे थे। तो ये है आपका कंट्रोल प्लस एफ का काम। फिर अगली कंट्रोल की है आपकी कंट्रोल प्लस आई। तो ये क्या करती है, जो भी आपका हाईलाइटेड जो आपका टेक्स्ट होगा उसको ये इटैलिक वे में आपको शो कर देगी। मान लीजिए मैंने इस वाले टेक्स्ट को इटैलिक शो करना है, तब मैं कंट्रोल प्लस आई प्रेस करूंगा तो ये इटैलिक वे में आपको टेक्स्ट को शो कर देगी। फिर अगली कंट्रोल की है आपकी कंट्रोल प्लस के। अगर आपने लिंक इंसर्ट करना है तब हम इसका यूज़ करते हैं, और इसके लिए मैंने वीडियो अपलोड की है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को देख लीजिएगा कि कैसे लिंक आप इंसर्ट करते हैं। और अगली कंट्रोल की है आपकी कंट्रोल प्लस यू, और ये क्या करेगी, जो आपने डेटा को मतलब जो आपने टेक्स्ट सेलेक्ट किया होगा उसको ये अंडरलाइन कर देगी। मान लीजिए मैंने इस वाले सेक्शन को अंडरलाइन करना है, तब मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस यू प्रेस करूंगा और ये क्या करेगा कि अंडरलाइन इसमें इंसर्ट कर देगा। फिर अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस वी, और इसका आपको पता ही होगा कि ये पेस्ट का काम करती है। कंट्रोल सी या फिर कंट्रोल एक्स के बाद हम इसका यूज करते हैं। फिर अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस वाई। ये क्या करेगी, redo the last action perform, जो आपने लास्ट एक्शन परफॉर्म किया है उसको ये रीडू करेगी। और कंट्रोल जेड क्या करती है, अनडू द लास्ट एक्शन. मान लीजिए एग्जाम्पल के साथ इसे समझते हैं। मान लीजिए मैं इसे कट कर देता हूं और अगर यहां प्रेस करता हूं कंट्रोल प्लस जेड, तो ये क्या करेगी, ये आपका जो टास्क आपने परफॉर्म किया उसको ये अनडू कर देगी। अगर हम यहाँ कंट्रोल प्लस वाई प्रेस करते हैं तब ये इसको रीडू कर देगी, मतलब जो आपने डिलीट किया था उसको ये दोबारा से रीडू कर देगी। फिर अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस जी, और इसका क्या काम है, फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शंस। और दोस्तों सेम वर्क आपका है कंट्रोल प्लस एच का, ये भी क्या करेगी, फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शंस को आपके सामने ओपन करके दे देगी।
कंट्रोल प्लस एफ में क्या था कि हम फाइंड के लिए हम उसका यूज़ कर रहे थे, और अगर रिप्लेस आपने करना है तब कंट्रोल प्लस एच का यूज़ करेंगे तो ये क्या करेगा, हमें रिप्लेस का ऑप्शन भी यहाँ शो करके दे देगा। मान लीजिए विंडो की जगह मैंने कुछ और लिखना है, मान लीजिए विंडो सेवन लिखना है, विंडो सेवन, तो ये क्या करेगा, विंडो को विंडो सेवन में रिप्लेस कर देगा। देखिए आप देख सकते हैं विंडो की जगह इसने विंडो सेवन करके आपको दे दिया। तो ये है फाइंड एंड रिप्लेस का वर्क। अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस जे। ये क्यों यूज होती है? ये होती है जस्टिफाई पैराग्राफ अलाइनमेंट के लिए। मान लीजिए इस पैराग्राफ को मैंने जस्टिफाई करना है तो मैं सबसे पहले इसको सिलेक्ट करूंगा, फिर अगर कंट्रोल प्लस जे यहाँ प्रेस करता हूँ तो ये क्या करेगा, इसे जस्टिफाई करके आपको दे देगा। मतलब इसकी अलाइनमेंट आपकी लेफ्ट एंड राइट से ठीक ढंग से करके दे देगा। फिर अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस एल। ये क्या करेगा, अगर आपका जो, जो आपके हाईलाइटेड टेक्स्ट हैं अगर उनकी अलाइनमेंट आपने लेफ्ट साइड को करनी है तब हम इसका यूज़ करते हैं। मान लीजिए इस पैराग्राफ को मैंने करना है लेफ्ट अलाइनमेंट, तब मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस एल अगर प्रेस करता हूं तो ये लेफ्ट अलाइनमेंट इसकी करके दे देगा। और दोस्तों सेम वर्क है आपका कंट्रोल प्लस क्यू का। और इसके बाद आपकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस ई। और दोस्तों इसका यूज़ क्यों होता है कि अगर आपने टेक्स्ट की अलाइनमेंट आपने सेंटर करनी है तब हम इसका यूज़ करते हैं। मान लीजिए इस पैराग्राफ की मैंने अलाइनमेंट सेंटर करनी है तो मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस आई प्रेस करूंगा और इसकी अलाइनमेंट आपकी, sorry control plus E press करूंगा और इसकी अलाइनमेंट आपकी हो जाएगी सेंटर में। अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस आर और ये क्या करेगी, आपकी अलाइनमेंट को राइट हैंड साइड में कर देगी। मान लीजिए सेम वो पैराग्राफ मैंने इसकी अलाइनमेंट अगर आपने करनी है राइट में तो मैं यहाँ प्रेस करूँगा कंट्रोल प्लस आर, तो आप देख सकते हैं कि इसकी अलाइनमेंट राइट साइड को हो चुकी है।
और दोस्तों अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एम और इसका क्या मतलब है, इंडेंट द पैराग्राफ. अगर आपने पैराग्राफ को इंडेंट करना है तब हम इसका यूज करते हैं। और दोस्तों इंडेंट से रिलेटेड मैंने वीडियो अपलोड की है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको इंडेंट का सारा कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा कि क्या इसका यूज़ होता है। वहीं अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस टी और इसका यूज़ होता है हैंगिंग इंडेंट के लिए। अगर मैं यहाँ कंट्रोल प्लस टी प्रेस करता हूँ तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ से इसकी मूवमेंट हो रही है, जिसका मतलब है हैंगिंग इंडेंट। तो दोस्तों अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस डी और ये क्या करेगी, फॉन्ट ऑप्शंस वाले मतलब जो आपका फॉन्ट ऑप्शन है उसको ये खोल के दे देगा। मतलब कंट्रोल प्लस डी अगर मैं प्रेस करूँगा तो अगर फॉन्ट में अगर आपने बोल्ड करना है फॉन्ट को या इटैलिक करना है, रेगुलर करना है, उसका साइज इंक्रीज करना है, डिक्रीज करना है, तो अब आप इसमें से कर सकते हैं। और अगली शॉर्टकट की है control plus shift plus F और इसका भी सेम वर्क है, आपका फॉन्ट ऑप्शन आपके सामने शो हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट प्लस एफ अगर मैं प्रेस करूंगा तो ये सारे के सारे ऑप्शंस आपको दिख जाएंगे।
अगली शॉर्टकट की है control plus shift plus greater than symbol. अगर ये आप प्रेस करेंगे तो ये फॉन्ट के साइज को एक पॉइंट इंक्रीज कर देगा। वहीं अगर दूसरी शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस ब्रैकेट क्लोज, अगर ये आप यूज करेंगे तब ये भी सेम वर्क करेगा। मान लीजिए ये वाला आपने सेलेक्ट किया है करेक्टर, अगर मैं यहाँ कंट्रोल प्लस ब्रैकेट क्लोज अगर यूज़ करता हूँ तो ये एक पॉइंट इंक्रीज कर देगा। अगर वहीं दूसरी साइड अगर मैं ब्रैकेट स्टार्ट वाला सिंबल अगर साथ में प्रेस करता हूँ कंट्रोल के साथ तो ये एक साइज डिक्रीज कर देगा, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं। अगली शॉर्टकट की है आपकी control plus shift plus star. तो ये क्या करेगी, व्यू और हाइड नॉन प्रिंटिंग करेक्टर, मतलब जो नॉन प्रिंटिंग करेक्टर हैं उनको व्यू या फिर हाइड करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। मान लीजिए यहाँ कंट्रोल शिफ्ट और स्टार हम इसमें प्रेस करेंगे तो ये वाला सिंबल आपको बताएगा कि ये आपके नॉन प्रिंटिंग करेक्टर हैं जिनको हमने हाइड करना है। अगर इसको व्यू में हमने कन्वर्ट करना है तब दोबारा हम प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट प्लस स्टार। फिर अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो। मान लीजिए आपका कर्सर है यहाँ और कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो मैं प्रेस करता हूँ तो वर्ड से ये मूव हो जाएगा वन में। अगर यहाँ से दोबारा मैं कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो करूँगा तो ये मूव में कंट्रोल आ जाएगा। और अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस राइट एरो, तो ये इसके अपोजिट करेगा। कंट्रोल प्लस अगर मैं राइट एरो प्रेस करूंगा तो इसका कंट्रोल चला जाएगा वन में, जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस अप एरो, तो ये क्या करेगी, move the beginning of the line of the paragraph. अगर मैं यहाँ control plus up arrow use करूंगा तो इसका कंट्रोल आपका आ जाएगा पैराग्राफ के स्टार्टिंग में। और कंट्रोल प्लस डाउन एरो क्या करेगा, move to the end of the paragraph, मतलब एंड में ये चला जाएगा। फिर अगला आपका अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस डिलीट। तो ये क्या करेगी, अगर मान लीजिए मैं यहाँ कंट्रोल प्लस डिलीट अगर प्रेस करूंगा तो ये वर्ड वाले करेक्टर को डिलीट कर देगा। अगर दोबारा मैं डिलीट करता हूँ तो ये टू को डिलीट कर देगा। अगर दोबारा करूंगा तो ये द का कर देगा, मतलब ये राइट ऑफ द कर्सर को डिलीट करता है।
वहीं अगर दूसरी साइड हम कंट्रोल प्लस बैक स्पेस अगर यूज़ करेंगे तो ये क्या करेगा, इसके अपोजिट वर्क करेगा। तो ये मतलब जो कंट्रोल प्लस डिलीट जो वर्क करता था वो right of the cursor delete करता था और ये क्या करेगा, left of the cursor delete करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कंट्रोल प्लस डिलीट अगर मैं ये कंट्रोल प्लस बैक स्पेस अगर यहाँ डिलीट प्रेस करता हूँ तो ये क्या करेगा, राइट वाले को डिलीट कर देगा। फिर इसके बाद अगर दोबारा मैं यूज़ करता हूँ तो ये द वाले को डिलीट कर देगा। तो मेरे ख्याल से आपको समझ आ चुका है कि कंट्रोल प्लस डिलीट और कंट्रोल प्लस बैक स्पेस में क्या डिफरेंस है। अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एंड। अगर आपने डॉक्यूमेंट के एंड में कंट्रोल भेजना है, मतलब सीधे आपने डॉक्यूमेंट के एंड में पहुँचना है, तब हम इसका यूज़ करते हैं। कंट्रोल प्लस एंड अगर हम प्रेस करेंगे तो हम डॉक्यूमेंट के एंड में पहुँच जाएँगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये बिल्कुल डॉक्यूमेंट के एंड में इसका कंट्रोल पहुँच चुका है। और अगर यूज़ करेंगे कंट्रोल प्लस होम का तो ये क्या करेगा, बिगिनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट में हमारे कर्सर को मूव कर देगा। अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस स्पेस। ये क्या करेगी, reset highlighted text to the default font. जो आपका डिफॉल्ट फॉन्ट होगा इसमें ये टेक्स्ट को कन्वर्ट कर देगा। मान लीजिए इस वाले टेक्स्ट को मैंने डिफॉल्ट में कन्वर्ट करना है, तब मैं क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस स्पेस प्रेस करूंगा। तो ये क्या करेगा, जो इसका डिफॉल्ट फॉन्ट था उसमें ये कन्वर्ट करके आपको दे देगा। अगली शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल प्लस वन। तो ये क्या करेगा, सिंगल स्पेस लाइन इसमें कन्वर्ट कर देगा। मान लीजिए मैं यहाँ कंट्रोल प्लस वन प्रेस करता हूँ तो ये सिंगल स्पेस लाइन इसमें डाल देगा। अगर मैं कंट्रोल प्लस टू प्रेस करता हूँ तो ये आपकी डबल स्पेस लाइन इसमें डाल देगा, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं। तो इसमें क्या किया, डबल स्पेस लाइन इसमें बना दी। अगर कंट्रोल प्लस फाइव आप प्रेस करते हैं तो ये 1.5 लाइन स्पेसिंग इसमें कन्वर्ट कर देगा, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं। अगली शॉर्टकट की है आपकी control plus alt plus one. तो ये क्या करेगा, change text to heading one. जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं इसका बाय डिफॉल्ट आपका ये जो कंट्रोल है ये हेडिंग वन में ही है। अगर मैं यहाँ कंट्रोल अल्ट और वन प्रेस करता हूँ तो ये हेडिंग वन में इसको कन्वर्ट कर देगा। अगर मैं control alt plus two press करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं कि इसका जो आपका कंट्रोल चला गया है वो हेडिंग टू में, मतलब हेडिंग स्टाइल जो आपका टू था इसमें इसने कन्वर्ट कर दिया। अगली शॉर्टकट की है control plus alt plus three, तो ये हेडिंग थ्री में आपका पहुंचा देगी। फिर अगली शॉर्टकट की आपकी आपकी आती है एफ वन। तो ये क्यों होती है, ये ओपन हेल्प के लिए आपकी यूज की जाती है। अगर हमने एफ वन प्रेस किया तो ऐसा इंटरफेस आपको खुल जाएगा।
अगली शॉर्टकट की है शिफ्ट प्लस एफ थ्री। तो ये क्या करेगी, change text of selected text. अगर मैं यहाँ प्रेस करूँगा शिफ्ट प्लस एफ थ्री तो ये क्या करेगी, change case of selected text, मतलब इसके केस को ये चेंज कर देगी। अगली शॉर्टकट की है शिफ्ट प्लस इंसर्ट। तो जैसा आपका काम था कंट्रोल प्लस वी का, वैसा इसका सेम काम है। शिफ्ट प्लस इंसर्ट भी आपकी पेस्ट के लिए यूज होती है। अगली शॉर्टकट की है एफ फोर। तो इसका यूज है repeat the last action performed. और एफ सेवन आपकी होती है यूज स्पेल चेक के लिए। और अगली है आपकी शॉर्टकट की शिफ्ट प्लस एफ सेवन, ये एक्टिवेट द थीसस के लिए आपका इसका यूज होता है। मान लीजिए शिफ्ट प्लस एफ सेवन हम यहाँ प्रेस करेंगे तो ये थीसस को एक्टिवेट कर देगा। और एफ ट्वेल्व यूज होती है आपकी सेव एज के लिए। मान लीजिए एफ ट्वेल्व मैं यहाँ प्रेस करूँ तो इसका कंट्रोल आपका चला जाएगा सेव एज में। फिर अगली शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एस, तो ये सेव के लिए आपकी यूज होती है। शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व ये भी आपकी सेव के लिए यूज होगी। फिर अगली शॉर्टकट की है alt plus shift plus D. तो ये क्या यूज, ये इसका क्या यूज है कि अगर आपने करंट डेट इंसर्ट करनी है तब इसका यूज करते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ करंट डेट इंसर्ट करनी है तो मैं क्या करूँगा, अल्ट शिफ्ट और डी प्रेस करूँगा तो करंट डेट जो आज, आज की है वो आपको शो हो जाएगी। वहीं दूसरी साइड अगर मैं प्रेस करता हूँ अल्ट शिफ्ट टी तो ये करंट टाइम आपको शो कर देगी। और कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का यूज है क्लोज डॉक्यूमेंट। अगर मैं ये प्रेस करूंगा तो ये डॉक्यूमेंट को क्लोज कर देगी, मतलब जो डॉक्यूमेंट आपने खोला होगा उसको ये क्लोज कर देगी। और दोस्तों एक बात मैं बताना आपको भूल गया था, जो मैक्सिमम फॉन्ट साइज होता है आपका वो होता है 1638। अगर मैं देखो, अगर यहाँ इससे ज़्यादा फॉन्ट, फॉन्ट साइज अगर डालता हूँ तो ये मुझे वार्निंग देगा। मतलब हम जो साइज रख सकते हैं फॉन्ट का वो रखते हैं 1 से लेके 1638 तक। तो दोस्तों ये थी MS word की आपकी शॉर्टकट कीज। आज के लिए बस इतना ही। जल्द हाजिर होता हूँ नई वीडियो के साथ। तब तक thank you, thank you so much.